हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं मिसेस अनु रॉय आप सभी बच्चों का Competition Community के यूट्यूब चैनल में स्वागत करती हूँ। लैंग्वेज मंत्रा के अंतर्गत हमने चार प्रकार के विकारी शब्द यानी कि डेक्लिनेबल वर्ड्स को पढ़ा था और जब हमने विकारी शब्द पढ़ा था तो हमने ये जाना था कि ऐसे शब्द जो वचन, लिंग, काल, कारक और पुरुष के अनुसार जिनमें किसी भी प्रकार का विकार या रूपांतर उत्पन्न होता है उसे विकारी शब्द कहा जाता है। अब तक आपने इस हिंदी भाषा में चार प्रकार के विकारी शब्द को पढ़ लिया है। एक विकारी शब्द आपने पढ़ी संज्ञा, उसके विकार से आपने जाना सर्वनाम को, एक विकारी शब्द पढ़ा आपने विशेषण को, और लास्ट वीडियो में आपने पढ़ा था उस विकारी शब्द को जिसे क्रिया कही जाती है। ठीक है, ये चार प्रकार के विकारी शब्द होते हैं जिसे डेक्लिनेबल वर्ड्स कहा जाता है। किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या का भाव का नाम बताती है वो है संज्ञा। संज्ञा के बदले में आने वाला शब्द है सर्वनाम। उनकी विशेषता बताने का काम करता है विशेषण और उनके द्वारा की जाती है क्रिया। इन चारों में विकार उत्पन्न कराने का सबसे पहला कारण होता है लिंग। ठीक है, तो किसी भी संज्ञा की जाति को, किसी भी शब्द की जाति को जिससे उसे क्या किया जाए, पहचाना जाए, तो किसी भी शब्द की जाति को या उसके पहचान को लिंग कहा जाता है। सबसे पहला कारण है हमारे लिए किसी भी संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया और विशेषण को विकार उत्पन्न कराने वाला कारक लिंग, जिसकी चर्चा हम करेंगे। इसके बाद हम उस विकारी शब्द को विकार उत्पन्न कराने वाले दूसरे कारक जिसे वचन कहा जाता है उसकी चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम डील करेंगे किसको, आपके लिंग को, ठीक है, यानी कि आपके जेंडर वाले टॉपिक को। ठीक है, तो किसी भी जाति या पहचान को क्या कहा जाता है, लिंग कहा जाता है। यदि संज्ञा शब्द लड़का है पुल्लिंग में तो स्त्रीलिंग में हो जाती है हमारे लिए लड़की। लेकिन ध्यान रखेंगे इस जेंडर का इफेक्ट जो है संख्या आपके छत्तीसगढ़ी के अनुसार, संस्कृत के अनुसार और इंग्लिश के अनुसार सर्वनामिक शब्द में लिंग का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है। दूसरी बात, अगर लड़का जाता है तो लड़की है तो हम कहते हैं जाती है। इसी प्रकार अगर लड़का पुल्लिंग में मोटा है तो स्त्री सूचक में बन जाती है मोटी। तो कहने का क्या मतलब हुआ कि किसी भी शब्द के पहचान या उसकी जाति विशेष का बोध कराता है उसे लिंग कहा जाता है। तो परिभाषा क्या बनती है, संज्ञा शब्द की स्त्री या पुरुष जाति के होने का बोध कराने वाले तत्व को लिंग कहा जाता है। दूसरी बात ध्यान रखेंगे, हिंदी भाषा के अनुसार, हिंदी भाषा के अनुसार हमारे पास केवल, हिंदी के अनुसार हमारे पास केवल दो प्रकार के लिंग पाए जाते हैं। ठीक है, तो हिंदी के अनुसार एक होता है हमारा पुल्लिंग शब्द जिसे कहा जाता है मस्कुलिन जेंडर, ठीक है, और दूसरा होता है स्त्रीलिंग शब्द जिसे कहा जाता है फेमिनाइन जेंडर, ठीक है। तो पुल्लिंग क्या है? पुरुष जाति का बोध कराता है, और स्त्रीलिंग क्या है? जो स्त्री जाति का सूचक है, ठीक है। अब हमारे समाज में, हमारी पृथ्वी में दो ही जाति है, नर और मादा, ठीक है। यहाँ पर देखा जाए तो संस्कृत के अनुसार तीन प्रकार का लिंग पाया जाता है, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग और नपुंसकलिंग, ठीक है। चूंकि संस्कृत के शब्दों का हम तत्सम रूप में प्रयोग करते हैं, उसी संस्कृत के शब्दों का हम हिंदी रूपांतरण तद्भव करते हैं। तो कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो तत्सम शब्द जो होते हैं वो जिस रूप में पुल्लिंग में स्त्रीलिंग है वो आपकी हिंदी भाषा में भी पुल्लिंग और स्त्रीलिंग में इस्तेमाल किए जाते हैं। दूसरी बात कि कभी-कभी संस्कृत के जो नपुंसक लिंग वाले शब्द होते हैं, जैसे हम न्यूटर जेंडर कहते हैं, जब उसे यहाँ हिंदी भाषा में इस्तेमाल किया जाता है तो कुछ सिचुएशन के अकॉर्डिंग उसे पुल्लिंग और स्त्रीलिंग में बांट दिया जाता है। और इस तरह हिंदी भाषा में केवल दो प्रकार के लिंग होते हैं कि स्त्री जाति के सूचक को स्त्रीलिंग और पुरुष जाति के सूचक को पुल्लिंग कहा जाता है। कुछ जेंडर यानी कि लिंग पहले से निर्धारित होते हैं जिसमें किसी प्रकार के आवश्यकता परिवर्तन की देखने को नहीं मिलती, परंतु कुछ पक्ष ऐसे होते हैं, कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिसमें आवश्यकता के अनुसार पुल्लिंग से स्त्रीलिंग में बदलने की जरूरत आन पड़ती है। ऐसे समय हम क्या करते हैं, स्त्री सूचक प्रत्यय का इस्तेमाल करते हैं जिसे फेमिनाइन सफिक्स कहा जाता है, और उसके प्रयोग के द्वारा पुल्लिंग शब्द को स्त्रीलिंग में बदला जाता है। जब संस्कृत से अंग्रेजी व्याकरण का निर्माण किया गया तो इंग्लिश ग्रामर के अंतर्गत मस्कुलिन फेमिनाइन के साथ में न्यूट्रल जेंडर को लिया गया। कुछ पद और व्यवसाय ऐसे थे जिसमें पुरुष और स्त्री दोनों का प्रयोग था, इसलिए इंग्लिश में एक और जेंडर को ईजाद किया गया जिसे हम कॉमन जेंडर के नाम से जानते हैं। परंतु हिंदी भाषा में कॉमन जेंडर के जो पद और व्यवसाय हैं उसे केवल पुल्लिंग में रखा जाता है। दूसरी बात कि कुछ लिंग पहले से निर्धारित हैं पुल्लिंग और स्त्रीलिंग में, लेकिन कुछ जीव जंतु ऐसे होते हैं जो हमेशा एक ही लिंग में गिने जाते हैं, जिसमें लिंग परिवर्तन करना संभव नहीं है। गीदड़ से हम गिदड़ी नहीं कह सकते, भालू से भलुवी नहीं कह सकते, घून से घूनी नहीं कह सकते। हम इंग्लिश में मिस्टर भालू एंड मिसेस भालू कह सकते हैं क्या? नहीं। हिंदी में भी, हिंदी भाषा में हम विज्ञान के पक्ष को लेकर आते हैं कि नर भालू और मादा भालू कहा जाता है। और इस तरह देखा जाए तो जेंडर से रिलेटेड प्रश्न आपको कैसे पूछे जाते हैं और किस तरह इसे जानना है। अगर इस जेंडर से रिलेटेड चीजों को आपको जानना है कि किस तरह से हम जेंडर की पहचान कर सकते हैं, तो हम उसके लिए जो आपको प्रोवाइड कराएंगे, तो जो आई बटन है उसको दबाएंगे तो एक लिंक मिलेगी आपको, उस लिंक पर जाएंगे तो Competition Community के अंतर्गत हिंदी लैंग्वेज में इसको टॉपिक को आप बहुत अच्छे से जा सकते हैं, वहां से पढ़ सकते हैं और वहां से सारी चीजों को आप ऑब्जर्व कर सकते हैं और एक एक छोटे छोटे ट्रिक मेरे द्वारा वहां पर बतलाई गई है।
हम यहाँ क्वेश्चन के माध्यम से इस टॉपिक को कवर करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। क्या पूछा है, कौन सा शब्द स्त्रीलिंग में है? ऑप्शन ए कहता है मित्र, ऑप्शन बी कहता है अध्याय, ऑप्शन सी कहती है सूचना और ऑप्शन डी कहता है उपहार। ठीक है, तो कहने का मतलब है कि कौन सा शब्द स्त्रीलिंग में है। हम चलते हैं संस्कृत में। संस्कृत में लिंग निर्णय करने के लिए कुछ आधार निर्धारित किए गए थे कि जो भी हमारे पास शब्द हैं उन शब्दों का लास्ट साउंडिंग इफेक्ट है, कोई अ से, कोई ई से, कोई उ से, ऐसे शब्दों से अंत करता है। तो संस्कृत के अनुसार जब स्त्रीलिंग शब्द का निर्माण करने की बात कही गई तो संस्कृत के अनुसार कहा गया कि जिस शब्द का लास्ट साउंडिंग लेटर ई है उसे हम रखेंगे स्त्रीलिंग में। इसलिए श्रीमती, रति, भगवती, देवी कहता है तब हमारे लिए स्त्रीलिंग में हो जाती हैं। पर यह पाया गया कि कुछ शब्द ई साउंडिंग इफेक्ट है, जैसे कि देखा जाए तो अगर वो हमारे लिए कहता है रवि, ठीक है, अगर कहता है कवि, ठीक है, हरि, है ना, ये भी हमारे लिए ई साउंडिंग इफेक्ट है। इसके अलावा देखा गया कि वारी कहता है, जलधि कहता है, तो ये भी तो ई साउंडिंग इफेक्ट थे। पर संस्कृत में कहा गया चूंकि अगर वो देवी कह रहा है तो किसी लड़की को बता रहा है, अगर रति कह रहा है, भगवती, श्रीमती कह रहा है तो लड़की को बता रहा है, इसलिए देखा गया तो ऐसे शब्द को हमने स्त्रीलिंग में रखा। लेकिन जो रवि, कवि अगर कह रहा है, हरि कह रहा है, तो ऐसे शब्दों को एक्सेप्शनल हमारे लिए पुल्लिंग में रखा गया, तो स्त्रीलिंग पुल्लिंग में बांट दिए गए। ठीक है, दूसरी बात कि जो वारी और जलधि है, चूंकि इसमें जीवन नहीं है, इसे संस्कृत में नपुंसक लिंग की श्रेणी में रखा गया था। ऐसे ही सिचुएशन आई हमारे लिए आपके अ से अंत होने वाला। वे शब्द जो अ से अंत हो रहे थे, जैसे देव, बालक, राम, छात्र कह रहा है तो वो पुल्लिंग हो गए। लेकिन उसी प्रकार वन, फल, उद्यान कहकर नपुंसक लिंग हो गए। और उसी में आ साउंडिंग इफेक्ट जैसे राधा, लता, माता, ठीक है, ये हमारे लिए शिष्या, बालिका कहकर स्त्रीलिंग हो गए। यही सिचुएशन ऊ साउंडिंग इफेक्ट में आया कि अश्रु, मधु अगर कहता है तो नपुंसक लिंग हो गए, लेकिन अगर वो भानु, गुरु, साधु कहता है तो पुल्लिंग हो गए, और रेणु, वेणु, धेनु कहता है तो स्त्रीलिंग की श्रेणी में आ जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर पूछा गया है कि कौन सा शब्द स्त्रीलिंग में है। तो देखा जाए तो यहाँ पर हम स्त्रीलिंग शब्द की बात कर रहे हैं, तो ध्यान में रखिएगा कि हिंदी में स्त्रीलिंग की पहचान कैसे करेंगे। जब किसी शब्द में हमें ताकत, सत्ता, सुंदर, सुडौल, है ना, इसी प्रकार हम एक ऐसा पक्ष देते हैं जिसमें दया, कृपा का भाव है, है ना, जिसमें ममता का भाव है, तो ताकत, सत्ता, शक्ति, दया का भाव, सुंदर, सुगोल, सजावटी शब्दों को हम किसके अंतर्गत रखते हैं, स्त्रीलिंग की श्रेणी में रखते हैं।
दूसरी बात, जिन शब्द में कड़क स्वभाव है, सख्त है, बेडौल है और उसी प्रकार हमारे लिए एक ऐसे जो कष्ट वाले प्रभाव होते हैं उसे पुल्लिंग की श्रेणी में रखा जाता है। दूसरी बात कि स्त्रीलिंग पहचानने के लिए कुछ पक्ष हैं जो आपके इस्तेमाल होते हैं आपके प्रत्यय के द्वारा, ठीक है। तो जिस शब्द के अंत में त्रिशूल का त्र होता है, चरित्र, मित्र, पत्र कहता है, नक्षत्र कहता है, ये पुल्लिंग की श्रेणी में आते हैं। जिस शब्द के अंत में आय होता है, अध्याय, समुदाय कहता है, ठीक है, ये पुल्लिंग की श्रेणी में आते हैं। लेकिन एक्सेप्शनल है आपका, अगर देखते तो हुंकार, जयकार, पुकार कहता है, बौछार कहता है, तो वो स्त्रीलिंग की श्रेणी में आते हैं, ठीक है। लेकिन जैसे सूचना कहता है, वेदना कहता है, घटना कहते हैं, तो जिस शब्द का अंत ना से होता है वो आपके स्त्रीलिंग होते हैं। और इसी प्रकार अगर हार कहते हैं, बनिहार, पनिहार कहते हैं, उपहार कहते हैं, तो उपहार दिया जाता है, मित्र बनाया जाता है, अध्याय पढ़ा जाता है। तो कभी हम लिंग पहचान करने के लिए विशेषण शब्द का सहारा लेते हैं, सर्वनाम शब्द का सहारा लेते हैं और क्रिया का सहारा लेते हैं। तो हम इसे सेंटेंस में बन देखेंगे कि मित्र बनाया जाता है, अध्याय पढ़ा जाता है, उपहार दिया जाता है, लेकिन सूचना, घटना, वेदना कहें तो सूचना दी जाती है, घटना होती है, वेदना प्रकट की जाती है। तो इस तरह कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? तो हमारे लिए ऑप्शन नंबर सी। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टू में। क्वेश्चन नंबर टू क्या कहता है? पुल्लिंग और स्त्रीलिंग में कौन सा जोड़ा सही नहीं है? ऑप्शन ए सूर्य का सूर्य, धोबी की धोबिन, अभिनेता से अभिनेत्री और पाठक से पाठिका। संस्कृत के अनुसार तो अ ई उ साउंडिंग इफेक्ट को लेकर पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग में बांट दिए गए, परंतु आगे जाकर ये पाया गया कि कुछ शब्द ऐसे हैं जिसमें पहले से निर्धारित पक्ष हैं, जैसे कि राजा है तो राज्ञी होता है, इसी पर पुत्र है तो पुत्री होता है, देव है तो देवी होता है, बालक से बालिका होता है। तो इनमें देखा जाए तो हमने कुछ प्रत्ययों का इस्तेमाल जो है वो किया है, यानी कि वो प्रत्यय जो किसी भी पुल्लिंग शब्द को स्त्रीलिंग में बदल दे उसे स्त्री प्रत्यय कहा जाता है, यानी कि फेमिनाइन सफिक्स कहा जाता है। और उसी के मद्देनजर हिंदी भाषा में भी उसके प्रयोग जो है वो किए जाते हैं जो पहले से निर्धारित है। राजा, रानी, माता पिता, भाई बहन, कुत्ता कुतिया, ये ऐसे हैं जो पहले से निर्धारित हैं। लेकिन कुछ शब्द ऐसे हैं जिसको पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनाने के लिए कुछ स्त्री प्रत्यय की आवश्यकता होती है। साउंडिंग इफेक्ट के अनुसार अगर हम देखते हैं अक से जिसका अंत हो रहा है वहां हम ईका कर देते हैं, तो गायक से गायिका, नायक से नायिका, पाठक से पाठिका, अध्यापक से अध्यापिका बन जाती है। इसी प्रकार हम आ साउंडिंग इफेक्ट को ई में बदल देते हैं तो अभिनेता से अभिनेत्री, कर्ता से कर्त्री। इसी प्रकार अगर देख रहे तो बेटा से बेटी हो जाता है।
धोबी ई साउंडिंग इफेक्ट है, है ना, तो धोबी से धोबिन हो जाता है। कभी-कभी हम वहां पर इस्तेमाल के तौर पर ई साउंडिंग इफेक्ट के आधार पर उसका इस्तेमाल धोबी से धोबिन करते हैं, ठीक है। इसी रूप में देखा जाए तो हम कभी-कभी आनी प्रत्यय का इस्तेमाल करते हैं। तो सूर्य का जो सूर्याणी होता है, अगर हम सूर्य कहते हैं तो हम इसके दो रूप देखते हैं, आ साउंडिंग इफेक्ट करके सूर्य से सूर्या भी होता है और कभी-कभी साउंडिंग इफेक्ट के आधार पर आणी प्रत्यय लगाते हैं तो सूर्य का स्त्री सूचक सूर्याणी भी बनता है। तो पुल्लिंग और स्त्रीलिंग में कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो ऑप्शन नंबर ए सूर्य का सूर्य जो है वो सही नहीं है। अगले क्वेश्चन की ओर, निम्नलिखित शब्दों में पुल्लिंग शब्द का चयन कीजिए। ऑप्शन ए कहता है सूची पत्र, ऑप्शन बी कहता है किताब, ऑप्शन सी कहती है गंगा और ऑप्शन डी कहता है संसद। सूची पत्र, किताब, गंगा और संदर्भ, तो पुल्लिंग शब्द की पहचान कीजिए। तो मैंने क्या बताया कि जिस शब्द में ताकत होती है, सत्ता होती है, शक्ति होती है, सुगर, सुडौल, सुजान, ऐसे ममत्व और दयालु वाले भाव स्त्रीलिंग होते हैं। लेकिन जो शब्द मोटे, भद्दे, बेडौल, कर्कश होते हैं, है ना, और ऐसे शब्द जिसमें कष्ट होता है या ऐसे पक्ष जो बहुत ही आपके जो है वो बहुत कठिन प्रभाव वाले होते हैं, वो पुल्लिंग की श्रेणी में आते हैं। पुल्लिंग शब्द के लिए भी कुछ ऐसे शब्द हैं जो आपके निर्धारित कर दिए गए हैं प्रत्यय के तौर पर, ठीक है। तो देखने वाली बात है कि किताब कह रहा है, ठीक है ना, तो किताब जो है वो हमारे लिए आपकी स्त्रीलिंग शब्द है जो उर्दू है। तो हिजाब, किताब, महताब कहता है ना, तो ये स्त्रीलिंग शब्द है क्योंकि किताब पढ़ी जाती है। मैं पहले ही बता रही हूँ कि विशेषण का शब्द को लगाकर, क्रिया के शब्द को लगाकर और सर्वनामिक शब्द के लगाकर। मेरी अगर हम कहते हैं किताब, ठीक है, उसी प्रकार मेरा बस्ता, इसी प्रकार देखा जाए तो हम यहाँ पर कहते हैं संसद, तो संसद जो है वो हमारे लिए स्त्री सूचक शब्द है। गंगा जो है वो स्त्री सूचक शब्द है, लेकिन सूची पत्र है जो बनाया जाता है, सूची पत्र कहते हैं तो बनाया जाता है। तो निम्नलिखित शब्द में पुल्लिंग शब्द है हमारे लिए सूची पत्र। गंगा एक नदी का नाम है, तो समस्त प्रकार की जितनी नदियां हैं सारी नदियां हमारे लिए स्त्रीलिंग की श्रेणी में आती हैं। दूसरी बात मैं बार बार कह रही हूँ कि लिंग निर्धारण के लिए कुछ पक्ष हैं, तो अगर आपको इसके बारे में विशेष जानकारी लेनी है कि लिंग निर्धारण कैसे किया जाएगा, कितने प्रकार के लिंग होते हैं, कैसे उसे पहचानेंगे, तो आई बटन दिख रहा होगा, उसको क्लिक करेंगे तो वहां आपको एक लिंक मिलेगा, वहां जाकर आप हिंदी भाषा के अंतर्गत लिंग और वचन को बहुत अच्छे से वहां पर पढ़ सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं हमारे लिए एक क्वेश्चन, निम्नलिखित में से ईकारांत शब्दों में एक शब्द पुल्लिंग है, उसे चयनित कीजिए। ऑप्शन ए कहता है पानी, ऑप्शन बी कहता है नदी, ऑप्शन सी कहता है रोटी और ऑप्शन डी कहता है बकरी। मैंने पहले ही बताया कि संस्कृत में कहा गया कि जिस शब्द का अंत ई से होगा वो ईकारांत शब्द स्त्रीलिंग होंगे, इसलिए देवी, रति, श्रीमती, भगवती स्त्रीलिंग हो गए।
लेकिन कुछ शब्द ऐसे थे जो ई साउंडिंग इफेक्ट होकर भी स्त्रीलिंग नहीं बल्कि पुल्लिंग में थे। इस सिचुएशन में उन शब्द में हरि, कवि, रवि, है ना, देखा जाए तो उसको हमने पुल्लिंग की श्रेणी में रखा था। संस्कृत के पक्ष में हम देखते हैं तो वारी किसे कहा जाता है? जल को। वारी किसे कहा जाता है? जल को। और जल का ही पर्यायवाची क्या है? पानी। तो क्या कह रहा है? पानी बरसता है, नदी बहती है, रोटी सेकी जाती है और बकरी घास खाती है। ठीक है, तो पानी जो है वो ई साउंडिंग इफेक्ट होकर भी पुल्लिंग का शब्द है। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। लिंग की दृष्टि से आसव क्या है? क्या ये स्त्रीलिंग है, क्या ये पुल्लिंग है, क्या ये नपुंसक लिंग है, क्या ये उभयलिंग है? अब देखिएगा तो आसव क्या है? काढ़ा युक्त पदार्थ जो होता है जिसे आसव कहते हैं। तो जब साउंडिंग इफेक्ट को लेकर बांटा गया तो उसमें देखा गया कि कुछ ऐसे प्राकृतिक तत्व हैं, चाहे वो तरल ठोस अवस्था में हो, खाने पीने की चीजें हैं, शरीर के अंगों के नाम हैं, वृक्ष हैं, पेड़ पौधे हैं, ठीक है, समुद्र है, प्राकृतिक तत्व है, उन सबको पुल्लिंग और स्त्रीलिंग में बांटा गया था। आसव जो है वो काढ़ा युक्त पदार्थ है। तो लिंग निर्धारण के अनुसार अगर देखा जाए तो आसव पुल्लिंग की श्रेणी में आते हैं। दूध, दही, पानी, इत्र, आसव, काढ़ा, सिरका, रायता, ठीक है, इसी प्रकार पराठा कहते हैं, ठीक है, धनिया कहते हैं, ठीक, और इसी सारे शब्द में घी कहते हैं, है ना, और तेल कहते हैं, तो सब हमारे लिए पुल्लिंग की श्रेणी में आते हैं। क्लियर हो गया। अब आता है निम्नलिखित शब्दों में से किस एक का लिंग परिवर्तन हिंदी भाषा में प्रचलित नहीं है? चाचा, भैंसा, कोयल और बहन। ठीक है, अब देखिए चाचा का स्त्री सूचक चाची हो जाती है, भैंसा का स्त्री सूचक भैंस हो जाता है, बहन का पुल्लिंग हमारे लिए भाई हो जाता है, लेकिन कोयल कहते हैं तो यह एक लिंगीय जीव में आता है। अब आप कहेंगे कि एक लिंगीय जीव क्या होता है? ऐसे जीव जंतु जिसमें लिंग निर्णय करना संभव नहीं होता, ऐसे जीव जंतु जो हमेशा एक ही लिंग में गिने जाते हैं, ऐसे जीव जंतुओं को एक लिंगीय जीव कहा जाता है। ये हमेशा या तो पुल्लिंग होते हैं या हमेशा स्त्रीलिंग होते हैं। जैसे घून, उल्लू, खटमल, गीदड़, चीता, मगरमच्छ, कौआ, गेंडा, पशु, मच्छर अगर कहा जाता है, भालू कहा जाता है, ये सब पुल्लिंग होते हैं। अब भालू को भलुवी नहीं कह सकते, खटमल को खटमली नहीं कह सकते, अब गेंडा को गेंडी नहीं कह सकते, है ना। उसी प्रकार मैना, तितली, मक्खी, कोयल, है ना, इनको हम पुल्लिंग में मैना से मैनी, कोयल से कोयली, है ना, ऐसा नहीं कह सकते। हाँ, माना कि दैनिक बोलचाल में या छत्तीसगढ़ी के प्रचलन में या हम देखें तो कोयल को कोयली कहते हैं, लेकिन ऐसी सिचुएशन में अगर हम एक लिंगी जीव को पुल्लिंग और स्त्रीलिंग में बांटते हैं तो पुल्लिंग के लिए नर का और स्त्री सूचक के लिए मादा का प्रयोग होता है। तभी तो आप विज्ञान में पढ़ते हैं नर मादा मगर आपके पढ़ते हैं नर मच्छर, उसी प्रकार मादा मच्छर पढ़ते हैं, नर मगरमच्छ, मादा मगरमच्छ, नर भालू, उसी प्रकार मादा भालू। तो हिंदी भाषा में कोयल शब्द के लिए लिंग परिवर्तन का प्रभाव नहीं है, इसलिए नर कोयल और मादा कोयल कहकर इस एक लिंगी जीव को प्रभावित किया जाएगा। ठीक है, अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कहता है? निम्न लिंग परिवर्तन वाले प्रत्यय तथा शब्द को सुमेलित कीजिए। एक तरफ है अ और एक तरफ है ब। अ में दिए गए हैं शब्द स्वामिनी, लेखिका, धैर्यवती और मोरनी। ठीक है, धैर्यवती और मोरनी। बी में दिया हुआ है वो ऑप्शन जो उन शब्दों में लगे हैं, इका, इनी, अनी और वती। आपको बताना है कि स्वामिनी में कौन सा प्रत्यय है। तो स्वामिनी कह रहा है तो स्वामी कह रहा है, तो जैसे हम कहते हैं ना इनी प्रत्यय लगा देते हैं, जैसे कि हम हाथी है तो हथिनी लगा देते हैं, उसी प्रकार स्वामी है तो हम कौन सा प्रत्यय लगाएंगे, इनी। लेखिका है, लेखक से बन गई लेखिका। धैर्यवती, वान शब्द के प्रत्यय में हम वती लगाते हैं और मोर शब्द में हम नी या अनी प्रत्यय लगाते हैं तो मोरनी होता है। तो ऑप्शन ए में आएगा आपका मोर से, स्वामी से, स्वामिनी से बन गया स्वामिनी, लेखिका में ईका प्रत्यय, धैर्यवती में वती प्रत्यय और मोरनी में अनी प्रत्यय, यानी कि आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कहता है दर्शक शब्द के लिंग व प्रत्यय की पहचान कीजिए। ऑप्शन ए कहता है कि दर्शक शब्द पुल्लिंग है और इसमें आनी प्रत्यय जुड़ा है, दर्शक शब्द स्त्रीलिंग है और अक प्रत्यय जुड़ा है, पुल्लिंग है और अक प्रत्यय जुड़ा है और स्त्रीलिंग है और अप्रत्यय जुड़ा है। दर्शन करना यानी कि देखना, अब यहाँ पर दर्शक कहता है तो इसको हम उभयलिंग की श्रेणी में रखते हैं क्योंकि इसमें स्त्रीलिंग और पुल्लिंग आते हैं। अब उभयलिंग तो हिंदी में है नहीं है, लेकिन ध्यान रखिएगा जितने भी पद, व्यवसाय, कार्य ऐसे हैं जहां पुरुष और स्त्री दोनों वर्ग आते हैं, अंग्रेजी की भाषा में उसे हम पुल्लिंग आपके उभयलिंग की श्रेणी में रखते हैं, परंतु हिंदी भाषा में वो सारे शब्द हैं जो पुल्लिंग की श्रेणी में आते हैं। प्रधानमंत्री, अगर हम सचिव कहते हैं, मुख्यमंत्री कहते हैं, राष्ट्रपति कहते हैं, उद्योगपति कहते हैं, संपादक कहते हैं, दर्शक कहते हैं, जनता कहते हैं, ये सब पुल्लिंग का शब्द है। जिस पुल्लिंग शब्द में अक प्रत्यय जुड़ा है और दर्शक शब्द को हम लिंग और प्रत्यय की दृष्टि से कहते हैं कि पुल्लिंग शब्द है जिसमें अक प्रत्यय का इस्तेमाल किया गया है। अगला क्वेश्चन, खटमल, घून, मच्छर किस प्रकार के लिंग वाले शब्द हैं? ऑप्शन ए कहता है स्त्रीलिंग, ऑप्शन बी कहता है पुल्लिंग, ऑप्शन सी कहता है एक लिंगी जीव और ऑप्शन डी कहता है बी और सी दोनों। थोड़े ही समय पहले मैंने बताया कि जहां लिंग निर्णय किया जाता है वहां लिंग निर्णय के आधार पर अगर देखा जाए तो हम क्या करते हैं कि ऐसे शब्द जो हमेशा पुल्लिंग है या हमेशा स्त्रीलिंग है उन्हें एक लिंगी जीव कहा जाता है, इसलिए इसका आंसर होना चाहिए सी। लेकिन कुछ जीव जंतु हमेशा पुल्लिंग होते हैं और एक लिंग में हमेशा वो स्त्रीलिंग की श्रेणी में आते हैं, इसलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी और सी दोनों। खटमल, घून अगर कहता है, है ना, तो घून, खटमल, गीदड़, चीता, मगरमच्छ, कौआ, गेंडा, पशु, मच्छर कहता है, है ना। इसी प्रकार अगर देखा जाए तो ये सारे शब्द पुल्लिंग की श्रेणी में आते हैं और ये जीव एक लिंगी जीव के पक्ष में आते हैं। अगला प्रश्न क्या कहता है, प्रधानमंत्री कैसा लिंग है? ठीक है, उभयलिंग है, पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग है या कोई नहीं। अभी मैंने बताया कि जितने भी पद, व्यवसाय, कार्य है जो पुरुष और स्त्री दोनों के द्वारा किया जाता है वो हमेशा अंग्रेजी भाषा के अनुसार डॉक्टर, टीचर, प्रिंसिपल, प्रोफेसर, है ना, ये सारे हमारे लिए होते हैं पुल्लिंग की श्रेणी, आपकी कॉमन जेंडर की श्रेणी में, ठीक है। लेकिन हिंदी भाषा में उसे पुल्लिंग की श्रेणी में रखा जाता है। ध्यान से समझिएगा, जितने भी पद और व्यवसाय हैं जो पुरुष और स्त्री दोनों द्वारा किए जाते हैं, अंग्रेजी भाषा में उसे हम उभय लिंग की श्रेणी में रखते हैं, जिसे इंग्लिश में कॉमन जेंडर कहा जाता है, ठीक है। लेकिन अगर यही पक्ष हिंदी भाषा की बात करता है तो हम वहां पर आपके इन शब्दों को आपके पुल्लिंग की श्रेणी में रखते हैं। इसलिए प्रधानमंत्री है, अगर कोई महिला है तो हम कहेंगे कि भारत की महिला प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी जी थी। पुरुष प्रधानमंत्री कहने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। जब कोई महिला किसी पद पर आती है, जैसे कि राष्ट्रपति के पद पर है, तो महिला राष्ट्रपति कहा जाएगा, ठीक है। मंत्री हैं, मुख्यमंत्री के पद पर हैं तो महिला मुख्यमंत्री कहा जाएगा। लेकिन वो शब्द प्रधानमंत्री, सचिव, संपादक, डॉक्टर, चिकित्सक अगर कहता है, अब चिकित्सक के चिकित्सका है, अध्यापक की अध्यापिका है, नायक से नायिका है, अभिनेता से अभिनेत्री है, क्योंकि फेमिनिन सफिक्स है संस्कृत के अकॉर्डिंग। लेकिन अगर हम उद्योगपति कहते हैं तो उद्योगपत्नी नहीं कह सकते हैं, इसको ध्यान रखिएगा। इसलिए प्रधानमंत्री शब्द है जो हमारे लिए पुल्लिंग की श्रेणी में आता है। अगला क्वेश्चन, जिस शब्द का अंत आर, आई, आस से हो वे क्या होते हैं? क्या पुल्लिंग होते हैं, स्त्रीलिंग होते हैं, नपुंसकलिंग होते हैं या कोई नहीं? जब हमने शब्दों का निर्धारण किया तो हमने पाया कि जिस शब्द का अंत त्रिशूल का त्र, त्व, त्य, ठीक है, उसी प्रकार हम बा कहते हैं, ठीक है, अगर देखा जाए जैसे कि हम कहते हैं पा कहते हैं, पन कहते हैं, ठीक, तो त्र, त्व, त्य, बा, पन, इसी प्रकार ज कहते हैं, ख कहते हैं, ठीक है। जिस शब्द के अंत होते हैं आपके आर से, आय से, आस से, ठीक है, ये सारे शब्द हमारे लिए पुल्लिंग की श्रेणी में आते हैं। चरित्र कहता है, व्यक्तित्व कहता है, सत्य कहता है, उसी प्रकार हम आपका बा बाबा कहते हैं, बुढ़ापा कहते हैं, बचपन कहते हैं। इसी प्रकार देखा जाए तो स्वेदज, पंकज, नीरज कहते हैं, नख कहते हैं, ठीक है ना। उसी प्रकार देखा जाए तो नख कहते हैं, लेख कहते हैं। परंतु ध्यान रखिएगा कि शंख बजाया जाता है, लेख लिखा जाता है, पंख फैलाया जाता है, लेकिन अगर वो हमारे लिए भीख कहता है तो मांगी जाती है, सीख प्राप्त होती है, चीख सुनाई देती है, तो कुछ एक्सेप्शनल्स भी होते हैं, ठीक है ना। अगर वो आर कहता है, जैसे कि प्रचार प्रसार कहता है, सुनार लोहार कहता है तो पुल्लिंग है, लेकिन जयकार हुंकार बौछार कहता है वो स्त्रीलिंग हो जाते हैं। इसी प्रकार आय, अध्याय है ना, उसी प्रकार हम कहते हैं समुदाय है ना, प्रदाय है ना, ये सब पुल्लिंग है। लेकिन अगर हाय कहते हैं, ठीक है ना, उसी प्रकार हमारे लिए हाय कहा जाता है तो हमारे लिए आपकी स्त्रीलिंग में राय ली जाती है, सलाह ली जाती है, है ना, तो उसके रूप में आस, अगर वो कहता है, है ना, मिठास कहता है, कयास कहता है, विकास कहता है, तो पुल्लिंग की श्रेणी में आते हैं। तो जिस शब्द का अंत आर आय आस से हो वो सारे शब्द हमारे लिए पुल्लिंग की श्रेणी में आते हैं। तो ध्यान रखिएगा कि हमारे शब्द में हम देखते हैं तो ये सारे शब्द जिससे अंत हो रहा है और ऐसे प्रत्यय हैं जो पुल्लिंग की श्रेणी में आते हैं। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कहता है ऋतुएं, पर्व, भाषा आते हैं, क्या पुल्लिंग में आते हैं कि स्त्रीलिंग में कि नपुंसक लिंग में या सभी में? तो जितनी भी ऋतुएं हैं, जैसे कि वर्षा, ग्रीष्म, शिशिर, बसंत, हेमंत ऋतु कहता है, पर्व है होली, दीपावली, रक्षाबंधन, रामनवमी कहता है, महाशिवरात्रि कहता है, विजयादशमी कहता है। इसी प्रकार जितनी भी भाषा हिंदी, मराठी, गुजराती, ये सारी भाषाएं, ऋतुएं और पर्व जो हैं वो हमारे लिए स्त्रीलिंग की श्रेणी में आते हैं, ठीक है। और स्त्रीलिंग में जितनी भी नदियां हैं, तिथियां हैं, लिपियां हैं, बोलियां हैं, लताएं हैं, किचन के आइटम्स हैं, आभूषण हैं, ठीक है, ये सारे चीज हमारी आती हैं आपकी स्त्रीलिंग की श्रेणी में, ठीक है। गेहूं में कौन सा लिंग है? अब गेहूं तो एक खाने का अनाज है, तो अनाज की सिचुएशन में भी पुल्लिंग और स्त्रीलिंग में बांटा जाता है। तो क्या गेहूं स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है कि नपुंसकलिंग है कि कोई नहीं? तो गेहूं में कौन सा लिंग है? तो पुल्लिंग है। अगर हम चावल कहते हैं, तिल, मटर, बाजरा कहते हैं, ठीक है, गेहूं कहते हैं, ठीक, उसी प्रकार हमारे ये सारे शब्द हैं जो आपके पुल्लिंग की श्रेणी में आते हैं। तो चावल, ज्वार, बाजरा, मक्का, है ना, इसी प्रकार गेहूं, ठीक है, चना, मटर, तिल, ये सब हमारे लिए पुल्लिंग की श्रेणी में आते हैं। अगले इस क्वेश्चन में आते हैं, यदि जलज और स्वेदज पुल्लिंग शब्द है, जैसे कि मैंने कहा जिस शब्द का अंत ज से होता है वो पुल्लिंग होते हैं, तो जलज कहता है तो कमल है, स्वेदज कहता है पसीना, तो ये पुल्लिंग शब्द है। तो खोज, मौज कैसे लिंग की श्रेणी में आएगा? क्या ये भी पुल्लिंग शब्द हो जाएंगे? तो पुल्लिंग है कि स्त्रीलिंग है कि नपुंसक लिंग है कि उभयलिंग है? तो जो खोज, मौज है, फौज है, वो स्त्रीलिंग की श्रेणी में आते हैं। तो हमेशा ध्यान रखिएगा, खोज की जाती है, मौज मनाई जाती है, फौज पहुंचती है, ठीक है, लेकिन स्वेदज पसीना निकलता है, जलज जल में खिलता है। तो इस तरह आप उसे पहचान सकते हैं वाक्य बनाकर।
ठीक है। अगला कह रहा है हाय पुकार शब्द यदि स्त्रीलिंग की श्रेणी में आते हैं, जैसे कि मैंने कहा कि अध्याय, प्रदाय, समुदाय पुल्लिंग शब्द है। कुछ शब्द ऐसे हैं जैसे कि हाय, ये आपके जो है आय, हाय है, राय है, तो ये स्त्रीलिंग शब्द है, तो हाय हाय मचाई जाती है, है ना। उसी प्रकार अगर देखा जाए तो राय ली जाती है, पुकार जो है वो आपके सुनाई देती है, स्त्रीलिंग शब्द है। तो बौछार और राय किस प्रकार का लिंग है, क्या पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग है, नपुंसक लिंग है या कोई नहीं। तो हमेशा हम क्या गलती करते हैं, हमको ये लगता है कि यदि ये पूछा जा रहा है तो इसका आंसर अपोजिट ही होगा, है ना। तो ध्यान रखिएगा कि बौछार होती है, पानी की बौछार होती है और राय मांगी जाती है, राय दी जाती है, तो ये भी स्त्रीलिंग की श्रेणी में आएगा, ठीक है। अब यहाँ हमने ऑप्शन पूछा था कि पुल्लिंग है तो आपको नजर आया स्त्रीलिंग है, सेम क्वेश्चन है, पर दोनों में आप फिर कंफ्यूज ना हो जाइएगा। ध्यान रखिएगा कि जरूरी नहीं है कि जो यहाँ पर पूछा जा रहा है उसका अपोजिट ही पूछा जाए, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। नख मुख यदि पुल्लिंग शब्द है तो लेख और शंख का लिंग में से कौन सा होगा, ठीक है। तो अगर हम नख और मुख कह रहे हैं कि ऐसे शब्द जिस शब्द का अंत खस होता है, जैसे कि नख कहता है, मुख कहता है, है ना, ये आपके जो ख से अंत होने वाले हैं जैसे, है ना, तो नख कहता है, शिख कहता है, मुख कहता है, ये आपके पुल्लिंग की श्रेणी में आते हैं। तो लेख भी तो लिखा जाता है, शंख भी तो बजाया जाता है, लेकिन अगर देखा जाए तो हम क्या कहेंगे कि जो सीख है, ठीक है, इसी प्रकार भीख है, ठीक है, और इसी प्रकार चीख है, ये शब्द हमारे लिए ख से अंत होकर भी स्त्रीलिंग है। प्रश्न ने क्या पूछा है कि यदि नख और मुख पुल्लिंग शब्द है तो लेख और शंख में कौन सा शब्द होगा, तो ये भी पुल्लिंग की श्रेणी में आते हैं। समान मकान, ये उर्दू भाषा का शब्द है। समान मकान यदि पुल्लिंग शब्द है तो इम्तिहान कैसा शब्द है, क्या ये भी पुल्लिंग है, क्या ये स्त्रीलिंग है कि नपुंसकलिंग है कि कोई नहीं। उर्दू के शब्दों का भी जब अपनी हिंदी भाषा में हम प्रयोग करते हैं तो वहां पर भी साउंडिंग इफेक्ट को लिया जाता है, वहां पर भी जुड़ने वाला प्रत्यय उसे स्त्रीलिंग और पुल्लिंग में बांटता है। तो देखने वाली बात है कि सामान जो है वो खरीदा जाता है, बिकता है, मकान बनवाया जाता है, वैसे ही इम्तिहान भी तो लिया जाता है, है ना, इम्तिहान लिया और दिया जाता है, तो ये भी हमारे लिए पुल्लिंग की श्रेणी में आएंगे, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर, अंग्रेजी शब्द की केटली और गैलरी शब्द में लिंग पहचानिए। संस्कृत भाषा में आपने देखा कि कुछ साउंडिंग इफेक्ट को लेकर हमने देखा था कि जिस शब्द का अंत लघु स्वर वाले वर्णों से है वो पुल्लिंग हो गए, और जिन शब्द का अंत स्त्रीलिंग आपके जो दीर्घ वाले हैं वो स्त्रीलिंग हो गए थे। तो ऐसे सिचुएशन में हमने देखा कि जब अंग्रेजी भाषा का निर्माण किया गया तो अंग्रेजी भाषा में भी साउंडिंग इफेक्ट अ और ई को ध्यान में रखा गया था। इसलिए अगर वो पाउडर कहता है, ट्रेन कहता है, तो ये हमारे लिए पुल्लिंग हो जाते हैं। लेकिन अगर वो केटली, गैलरी अगर कहता है, बाउंड्री कहता है, ठीक है, उसी रूप में देखा जाए तो ये स्त्रीलिंग की श्रेणी में आते हैं, ठीक है। अगर हम रेडियो कहते हैं तो ये भी पुल्लिंग है, ठीक है। ऑर्केस्ट्रा कहते हैं तो ये भी पुल्लिंग शब्द है। लेकिन अगर असेंबली कहते हैं, आपका देखा जाए तो असेंबली, केटली, गैलरी कहते हैं, है ना, तो ये डिलीवरी कहते हैं, तो ये हमारे लिए स्त्रीलिंग की श्रेणी में आ जाते हैं। अगला है वान शब्द से अंत होने वाले पुल्लिंग शब्द का स्त्री सूचक प्रत्यय वाला शुद्ध शब्द क्या होगा? ठीक है, तो स्त्री सूचक के तौर पर हम देखते हैं कि अक को बदल दिया जाता है ईका में स्त्री प्रत्यय, तो गायक से गायिका हो गया। इसी प्रकार हम देखते हैं तो अ साउंडिंग इफेक्ट को ई में बदल देते हैं तो लड़का से लड़की बन जाता है, देव से देवी बन जाता है। ठीक है, कभी कभी हम आनी प्रत्यय जोड़ते हैं तो नौकर से नौकरानी, उसी प्रकार हम देखते हैं तो सेठ से सेठानी बन जाता है। हम पति के नाम को धारण कर कर आइन प्रत्यय लगाते हैं तो शर्मा से शर्माइन, ठाकुर से ठकुराइन बन जाता है। कभी कभी हम ईनी लगा देते हैं तो देखने वाली बात होती है कि हम देखते हैं तो हमारे लिए आपका ईनी प्रत्यय लगा दिया तो हम वहां पर कर्म है तो कर्मिणी कहते हैं। ठीक है, हमारे द्वारा देखा जाए तो हम कुछ ऐसे शब्द का प्रयोग कर रहे हैं जहां हम ता को त्रि में बदल देते हैं तो अभिनेता से अभिनेत्री, कर्ता से कर्त्री हो जाता है। ठीक है, इन सब में हम देखते हैं कि जो वान प्रत्यय है गुणवान, तो उसमें क्या जोड़ देते हैं हम, वती जोड़ देते हैं, तो गुणवान से हो जाती है हमारे लिए गुणवती। इसी प्रकार जो शब्द मान से अंत होता है उसमें हम मति कर देते हैं तो बुद्धिमान से बन जाती है बुद्धिमती। ठीक है, और देखा जाए तो हम यहाँ पर नी प्रत्यय भी जोड़ते हैं तो हंस से हंस हंसनी बन जाता है, हाथी से हथिनी बन जाता है, नाग से हम नागिन कहते हैं, सर्प से सर्पिणी कहने लगते हैं, और ये सारे प्रत्यय जो है वो इस्तेमाल किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन, अक से अंत होने वाले शब्द में स्त्रीलिंग परिवर्तन होने हेतु प्रयुक्त प्रत्यय होगा। जिस शब्द का अंत अक से होगा क्या उसके स्त्रीलिंग में हम आ का प्रयोग करेंगे, ईका का प्रयोग करेंगे, आनी का प्रयोग करेंगे या आइन का? तो वहां पर हम ईका का प्रयोग करेंगे। यदि अक से अंत होने वाला शब्द नायक है तो स्त्री सूचक में नायिका बन जाएगी, शिक्षक है तो शिक्षिका, अध्यापक है तो अध्यापिका। इसी प्रकार देखा जाए तो गायक से गायिका बन जाएगी, चिकित्सक है तो चिकित्सिका कहने लगेंगे, लेखक है तो लेखिका कहने लगेंगे। यक्ष का स्त्री सूचक क्या होगा? क्या यक्षा होगा, क्या यक्षी होगा, क्या यक्षिणी होगा कि यक्षिका होगा? अब देखिए, कभी-कभी अ को जब हम आ में बदलते हैं तो सूर्य से सूर्या, प्रियतम से प्रियतमा, प्रिय से प्रिया बन जाता है, शिष्य से शिष्या और छात्र से छात्रा बन जाता है। तो यक्ष से यक्षा नहीं होगा। दूसरी बात, हम अ साउंडिंग इफेक्ट को अगर ई में बदल रहे हैं, जैसे देव से देवी, लड़का से लड़की, है ना, बेटा से बेटी, तो यहाँ पर यक्ष से यक्षी नहीं होगा। यक्षिका, यक्ष जो होते हैं वो हमारे लिए एक नक्षत्र वाले पक्ष में, देवत्व वाले भाव में है, तो यहाँ पर हम ईनी प्रत्यय को जोड़ते हैं तो यक्ष से हो जाती है यक्षिणी। जैसे सूर्य से सूर्याणी होता है, उसी प्रकार यक्ष से यक्षिणी बन जाता है। ठीक है ना।
किस नदी का नाम स्त्रीलिंग में प्रयोग नहीं होता? शिवनाथ, ब्रह्मपुत्र, सिंध या सभी? तो ध्यान रखिएगा, जितने प्रकार के समुद्र हैं, है ना, तो ध्यान से चीजों को समझेगा। जितने प्रकार के ग्रह और नक हैं, वो सारे ग्रह पुल्लिंग है, उनसे बना हुआ दिन का नाम भी पुल्लिंग होगा। तो जितने भी समुद्र है, सारे समुद्र के नाम, पर्वतों के नाम, विशेष स्थान, ठीक है, विशेष प्रकार के जो पक्ष हैं जिसमें हम वृक्षों को लेकर चलते हैं, या हमारे लिए आपका वेद है, धर्म है, ग्रंथ है, वो सब पुल्लिंग की श्रेणी में आते हैं। नगर, राज्य, शहर, ग्राम और प्रांत के नाम भी हमारे लिए पुल्लिंग की श्रेणी में आते हैं। लेकिन जितनी नदियां हैं, सारी नदियां स्त्रीलिंग होती हैं। पर ध्यान रखिएगा, शिवनाथ, ब्रह्मपुत्र, सिंध और सोन नदी हमेशा पुल्लिंग होंगे। अगर इसी सिंध को सिंधु कह दिया जाए तो स्त्रीलिंग की श्रेणी में आ जाएगा। इसलिए सभी नदियां हैं जो स्त्रीलिंग में प्रयोग नहीं होंगी, ठीक है। निम्न में से किनके नाम प्रायः पुल्लिंग होते हैं? भाषाओं के नाम, नक्षत्र के नाम, तिथियों के नाम या दिनों के नाम। मैंने अभी बताया, जितने भी प्रकार के आपकी भाषाएं हैं, तिथि हैं, लिपियां हैं, बोलियां हैं, लताएं हैं, खाने पीने की चीजों में अधिकांश तत्व हैं, रसोई की सामग्री है, आभूषण है, अधिकांशतः हथियार हैं, वो सब हमारे लिए स्त्रीलिंग की श्रेणी में आते हैं। तो पर्व, त्योहार जो है, नक्षत्र हैं, सब स्त्रीलिंग की श्रेणी में आते हैं। लेकिन जो दिनों के नाम है, तो ग्रह के नाम अगर पुल्लिंग है, जैसे कि पृथ्वी, सूर्य, चंद्र, बुध, राहु, केतु, अरुण, वरुण, जितने भी हैं, बृहस्पति, सारे ग्रह के नाम पुल्लिंग उन्हीं ग्रहों से बना है। रवि बना है हमारे सूर्य से आपका रविवार, चंद्र से बना है सोमवार, मंगल से बना है मंगलवार। तो जितने ग्रह के नाम पुल्लिंग है तो उनसे संबंधित दिन भी हमारे लिए, तो दिन, महीने, समय, पल, पहर, सेकंड, मिनट, घंटा, ये सब हमारे लिए पुल्लिंग की श्रेणी में आते हैं। ये सारी चीजें बेटा आपको उस लिंक में मिलेगी जो आई बटन में आप देख रहे होंगे, उस लिंक में जाएंगे तो ये सारी चीजों को मैंने वहां विशेष तौर पर समझाया है, आप वहां से उसको प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में भी अगर डाउट हो तो हम बैठे हैं ना, डाउट कम्युनिटी में आकर आप क्वेश्चन पूछिए, ठीक है। चलिए अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। ये जितने भी मैंने आपको बताए पक्ष, ये सब हमारे लिए जेंडर के हैं, यानी कि अगर आपको लिंग से संबंधित चीजों को जानना है तो जो आई बटन दिया गया है उसको क्लिक करिए और उस क्लिक करने के बाद में आपको जो दिखेगा वहां जाएंगे तो वहां से संबंधित प्रश्न आपको जो आपने आज पढ़ा है वो सारी चीजें आपको देखने को मिलेगी। अब हम चल रहे हैं उस पक्ष को जानने के लिए जो है वचन। किसी भी विकार उत्पन्न कराने के लिए दूसरा पक्ष होता है हमारे लिए वचन, क्योंकि वचन वो पक्ष है जो संज्ञा और सर्वनाम में विकार उत्पन्न कर देता है। अगर वचन की बात की जाए तो जातिवाचक संज्ञा लड़का अगर एक है तो हम लड़का कहेंगे, लेकिन दो हो गए तो वो हमारे लिए लड़के कहलाने लगता है।
यह वचन सर्वनाम को भी प्रभावित करता है। एक वचन में यदि मैं कहता है तो बहुवचन में हमारे लिए हम हो जाता है। यही वचन हमारे लिए विशेषण को भी प्रभावित करता है। अगर मोटा कहता है एक है तो बहुवचन में वो हमारे लिए मोटे हो जाता है। इसी प्रकार अगर वो हमारी क्रिया है, अगर एक वचन में जाता है या जाती है कहते हैं तो बहुवचन में हमारे लिए वह जाते बन जाता है। तो किसी भी संज्ञा और सर्वनाम को विकार उत्पन्न कराने वाला एक कारक जो लिंग पढ़ा वही दूसरा कारक हमारे लिए वचन होता है। इसे इंग्लिश में आप नंबर कहते हैं, ठीक है। इसमें संख्या का बोध होता है। तो संज्ञा और सर्वनाम की एक है या उससे ज्यादा है, इसका बोध कराने वाले पक्ष को वचन कहा जाता है। संज्ञा और सर्वनाम की एकता या बहुलता का बोध कराने वाले पक्ष को वचन कहा जाता है। तो संज्ञा यदि नाम है, बदले में है सर्वनाम, संख्या बताई वचन ने, विशेषता बताया विशेषण ने, क्या करते हैं वो क्रिया, उसको करने वाले कौन है, स्त्रीलिंग या पुल्लिंग, ठीक है। तो यहाँ से हम वचन से संबंधित प्रश्नों को हल करेंगे। पहला क्वेश्चन क्या कहता है, संज्ञा और सर्वनाम को विकारी बनाने का कारण निम्न है। ऑप्शन ए दिया है लिंग, ऑप्शन बी दिया है वचन, ऑप्शन सी दिया है क्रिया और ऑप्शन डी दिया है ए और बी दोनों, ठीक है। तो संज्ञा और सर्वनाम को जितना रूप से विकार उत्पन्न करने का पक्ष लिंग होता है उतना ही वचन भी होता है। अब अगर आप कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं माइंड में, दूसरी बात ऑप्शन को पूरी तरह से नहीं पढ़ते हैं और बिना सोचे ऑप्शन नंबर ए में निशान लगा देते हैं तो आपका ऑप्शन डी है राइट और ऑप्शन ए है आपका गलत, ठीक है। ऐसी सिचुएशन में आपके मार्क्स वहीं से खत्म कर दिए जाते हैं, ठीक है। तो संज्ञा और सर्वनाम को विकारी बनाने का कारण निम्न है, तो ए और बी दोनों, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टू, बहु का बहुवचन शब्द है। ऑप्शन ए बहु ए, ऑप्शन बी बहु, ऑप्शन सी बहुएं और ऑप्शन डी है हमारे लिए बहुएं, ठीक है। अब देखिए, अब कहा जाता है कि जब उपसर्ग और प्रत्यय को छोड़ दिया जाए तो कुछ ऐसे पक्ष हैं जो लिंग आपके वचन परिवर्तन में सहायक होते हैं। उस वचन परिवर्तन में हम कुछ साउंडिंग इफेक्ट को देखते हैं। जैसे कि हमारे लिए अगर जिस शब्द का अंत उ से हो रहा है वहां हम जो है वो ए लगा देते हैं। जैसे कि अगर वस्तु कह रहा है तो हम क्या कहने लगते हैं, वस्तु, वस्तुएं, ठीक है। इसी प्रकार अगर वो ऋतु कह रहा है तो हम क्या कहने लगते हैं, ऋतुएं कहने लगते हैं, ठीक है। उसी देखा जाए तो हम एक चीज को ध्यान रखेंगे कि जिस शब्द का अंत दीर्घ ई से है, जैसे कि बहु में लगा है दीर्घ ऊ की मात्रा, जब ये एक वचन से बहुवचन में बदलता है तो बहु से वो आपकी दीर्घ ई की मात्रा लघु स्वर की मात्रा में बदल जाती है। इसी प्रकार नदी कहता है ई साउंडिंग इफेक्ट वाला है, जब ये स्त्रीलिंग में बदला जाता है, आपके नदी से बहुवचन में बदला जाता है तो नदियां हो जाती है, ठीक है। तो वचन परिवर्तन के कुछ नियम होते हैं, ये सारी चीजें आपको लिंक में आपको विशेष तौर पर मिल जाएंगी। तो बहुवचन का बहुवचन शब्द है आपका बहुएं, ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। एक वचन और बहुवचन का गलत जोड़ा का युग्म कौन सा है? शाला से शालाएं, बुढ़िया से बूढ़ियां, ठीक है, पाठक से पाठक वर्ग और राजा से राजाएं। कौन सा है जो गलत जोड़े का युग्म है? तो ध्यान से समझिएगा कि वचन परिवर्तन करने के लिए कुछ शब्द होते हैं जिसका शब्द का अंत यदि हम कहते हैं जैसे कि अ से हो रहा है तो हम वहां ए लगा देते हैं, ठीक है ना। जैसे सड़क है तो हम क्या कहने लगते हैं, सड़कें, रात है तो रातें, मशीन है तो मशीनें, ठीक है। इसी प्रकार आ साउंडिंग इफेक्ट से होता है तो हम आए लगा देते हैं, लता है तो लताएं, माता है तो माताएं, गुफा है तो गुफाएं। जिस शब्द का अंत हम देखते हैं ई से हो रहा है तो हम वहां पर क्या लगा देते हैं, ईया लगा देते हैं। लड़की है तो लड़कियां, ठीक है, तिथि है तो तिथियां, लिपि है तो लिपियां, ठीक है। और इसी प्रकार बूढ़ी है तो बूढ़ियां, राजा है तो राजाएं नहीं होता बल्कि राजाओं होता है। अब इसके हम देखें तो वर्ग है तो पाठक वर्ग, तो बहुवचन के लिए कुछ प्रत्यय इस्तेमाल होते हैं, जैसे कि हम वर्ग लगाते हैं, संघ लगाते हैं, ठीक है, इसी प्रकार हम गण लगाते हैं, ठीक है, मंडल लगाते हैं, ठीक है। तो पाठक वर्ग, श्रोता वर्ग, पाठक अध्यापक संघ कहते हैं, उसी प्रकार शिक्षा आपका युवा संघ कहते हैं, छात्रगण कहते हैं, मंत्रिमंडल कहते हैं। हम समूह का प्रयोग करते हैं, पक्षी समूह कहते हैं, पक्षी वृंद कहते हैं, इसका इस्तेमाल प्रत्यय के तौर पर होता है। तो एक वचन से बहुवचन बनाने के लिए शाला का साउंडिंग इफेक्ट ए से हो रहा है, आ से, इसे शालाएं कहेंगे, लता से लताएं, माता से माताएं कहेंगे। अ है तो हम ए में, जैसे किताब है तो हम किताबें कहते हैं, सड़क है तो सड़कें कहते हैं, ठीक है, ई से अंत है तो इया कहते हैं। इसी प्रकार जो शब्द या से अंत होता है उसमें भी इया लगा देते हैं, तो चिड़िया है तो चिड़िया, पुड़िया है तो पुड़िया, गुड़िया है तो गुड़िया कहने लगते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है विलोम शब्द बनाने हेतु प्रयुक्त उपसर्ग प्रायः होता है। क्या सकारात्मक प्रीफिक्स होते हैं, क्या नकारात्मक प्रीफिक्स होते हैं, कि विशेष अर्थ को देने वाले होते हैं, कि कोई नहीं। कभी भी किसी भी शब्द का विलोम क्या होता है, अपने गुण स्वभाव प्रकृति ढंग कायदे में वो एकदम से अलग होता है, डिफरेंट वन होता है। तो किसी भी शब्द को अपोजिट बनाने के लिए उससे हम डिफरेंट वन लेंगे, तो नेगेटिव प्रीफिक्स का हम वहां पर क्या करते हैं, यूज करते हैं। तो विलोम शब्द बनाने के लिए उपसर्गों में हम नकारात्मक उपसर्ग का प्रयोग करते हैं। जैसे कि अगर वो सत्य कहता है, जो सकारात्मक शब्द है तो हम अ उपसर्ग लगाएंगे तो असत्य बनेगा। जान है तो हम बे या अन लगाएंगे तो बेजान या अनजान बनेगा, ठीक है। परिचित है तो हम अपरिचित कहने लगेंगे, सरकारी है तो गैर सरकारी या असरकारी कहने लगेंगे। तो विलोम शब्द बनाने के लिए हम नकारात्मक उपसर्ग का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ जाता है आपका, संज्ञा शब्द की एकता और बहुलता का बोध कराने वाले शब्द को हम क्या कहेंगे? क्या वो सर्वनाम है, क्या वो विशेषण है, क्या वो क्रिया है, क्या वो वचन है? अभी आपको बताया कि संख्या का बोध कराता है उसे वचन कहा जाता है, ठीक है। तो संज्ञा जो किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव का नाम है, ठीक है, उसके बदले में आने वाला शब्द है सर्वनाम। तो संज्ञा शब्द की एकता और बहुलता को बोध कराने वाले को वचन कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, वचन परिवर्तन के कितने आधार या कितने प्रयोग से वचन परिवर्तन होता है? क्या दो प्रकार से, क्या तीन प्रकार से, क्या चार प्रकार से, कि पांच प्रकार से? वचन परिवर्तन के दो आधार होते हैं। ये आधार कौन से हैं? तो ध्यान से समझने की बात है। वचन परिवर्तन के लिए एक होता है हमारे लिए विभक्ति सहित और एक होता है हमारे लिए विभक्ति रहित। और ये क्या होते हैं? विभक्ति सहित जैसे कि हम देखते हैं, देखने वाली बात है, जब हम सड़क से सड़कें कह रहा है, है ना, भारत में बहुत सी कच्ची पक्की सड़क है कहता है, तो वो एक वचन में है, ठीक है। लेकिन बहुवचन में अगर हम कहते हैं तो बरसात के समय में सड़कें देखने योग्य होती है कहते हैं। इसी प्रकार कह सकते हैं रात कट जाती है, रातें बीत जाती हैं, तो वो उसमें किसी प्रकार के कारक विभक्ति की आवश्यकता नहीं पड़ती। बक्सा में सामान है तो बक्से में सामान रखा हुआ कहते हैं, तो वहां पर कारक विभक्ति आवश्यकता नहीं पड़ती। उसी प्रकार लता से लताएं हैं, माता से माताएं हैं, ठीक है ना, तो यहाँ पर कारक विभक्ति की आवश्यकता नहीं होती, इसलिए उसे विभक्ति सहित कहा जाता है। लेकिन अगर इसी लता को जब हम प्रयोग करते हैं और हम कहते हैं लताओं, ठीक है, इसी प्रकार अगर हम कहते हैं गुफा, तो गुफा से गुफाएं हैं, लेकिन अगर हमारे द्वारा उसे गुफाओं कहा जाता है तो कारक विभक्ति की आवश्यकता देखने को मिलती है, तो ऐसा पक्ष विभक्ति रहित हो जाता है। भारत में बहुत सी गुफाएं हैं, तो कारक विभक्ति का आवश्यकता गुफाएं के बाद में नहीं जुड़ी, यानी कि उसमें विभक्ति सहित प्रयोग हो गया। लेकिन कभी-कभी होता है उन गुफाओं कह देता है जिसमें संत निवास करते हैं, तो वहां पर कारक विभक्ति की आवश्यकता महसूस होती है। इसी प्रकार वृक्ष में लताएं बिखरी हुई हैं, उन लताओं में खिला हुआ पुष्प उसके सौंदर्य को बढ़ाता है कहते हैं, तब वहां हमारे लिए विभक्ति रहित है, जिसमें विभक्ति की आवश्यकता देखने को मिलती है। तो वचन परिवर्तन करते समय हम दो प्रकार के आधार को प्रयोग करते हैं, एक है विभक्ति सहित और एक होता है हमारे लिए विभक्ति रहित। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं बेटा। कौन सा शब्द में बहुवचन नहीं है? आंसू, ठीक है, आंसू, हस्ताक्षर, समाचार और पानी। कुछ शब्द ऐसे हैं जो हमेशा एक वचन होते हैं और कुछ शब्द ऐसे हैं जो बहुवचन होते हैं। जितने भी व्यक्तिवाचक संज्ञा है, मोस्ट ऑफ आपके समूहवाचक संज्ञा है, पदार्थवाचक संज्ञा है और भाववाचक संज्ञा है, अधिकांशतः एक वचन में प्रयोग होते हैं। जातिवाचक संज्ञा ऐसे हैं जो बहुवचन में प्रयोग कर दिए जाते हैं। कुछ नियम भी इसमें पालन किए जाते हैं। तो अगर देखा जाए तो इसमें भाव जैसे कि प्राण, तो मेरे तो प्राण पखेरु उड़ गए, है ना, मंत्री जी ने उस सम्मेलन में अपने सहमति पर हस्ताक्षर किए, है ना। उसी प्रकार समाचार जो है वो एक होता है, ठीक है, खबर जो है वो एक होता है, लेकिन समाचार जो है वो खबरों का जखीरा होता है, इसलिए वो बहुवचन है। लेकिन पानी जो है चाहे हजारों करोड़ों बूंदे होती, पानियां बरस रही हैं, पानियों की बूंदें नहीं कहा जाता, इसलिए कौन से शब्द में बहुवचन नहीं है, तो पानी, ठीक है। तो प्राण, दर्शन, हस्ताक्षर, अक्षत कहता है। इसी प्रकार अगर देखा जाए तो होश कहता है, बाल यानी कि केश कहता है, उसी प्रकार लोग कहता है, ठीक है। जितने भी पक्ष हैं वो सब हमारे लिए दर्शन कहता है, आंसू कहता है, हस्ताक्षर कहता है, प्राण कहता है, ये बहुवचन में आते हैं। लेकिन दया, कृपा, क्रोध, क्षमा, याचना, भीख कहता है, ठीक है। और इसके अलावा अगर देखा जाए और कहा जाता है कि पानी, दूध, तेल, दही, अतिथि, ये सब हमारे लिए एक वचन की श्रेणी में आते हैं। वीरता, घृणा, बहादुरी, ये हमेशा एक वचन की श्रेणी में आते हैं, ठीक है। तो कौन सा शब्द बहुवचन नहीं है? तो पानी बहुवचन नहीं है। वीरता, छाया, क्षमा का वचन क्या होगा? क्या ये एक वचन है, द्विवचन है, बहुवचन है या कोई नहीं? अभी मैंने बताया कि वीरता, छाया, छा आपका छाया कहता है, छाया, वीरता, क्षमा अगर कहता है, ठीक है ना, कृपा कहता है, ठीक है, भक्ति कहता है, इसी प्रकार जनता कहता है, सेना कहता है, है ना, ये सब हमारे लिए पुल्लिंग आपके किसमें आते हैं? आपके एक वचन की श्रेणी में आते हैं, ठीक है। जबकि सेना समूहवाचक संज्ञा है, फिर भी एक वचन में कि वहां पर सेना समय पर पहुंच गई, ठीक है, फौज वहां पर पहुंच गई, भारतीय फौज वहां पर पहुंच गई कहता है। लेकिन पुलिस शब्द है जो बहुवचन की श्रेणी में आता है, जिसका प्रयोग एक वचन के तौर पर किया जाता है, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? प्राण का प्राणो बहुवचन, दाम का दामो बहुवचन, दर्शन का दर्शनो बहुवचन और मुनि का मुनियो बहुवचन, ठीक है। अब देखा जाए तो यहाँ पर बहुवचन का प्रयोग किया गया है, जो कौन सा सही है या कौन सा सही है देखना है। अब देखा जाए तो प्राण एक आपका बहुवचन शब्द है, प्राण अपने आप में बहुवचन शब्द है, लेकिन जब हम वाक्य में प्रयोग करते हैं ना, तो स्वतंत्रता संग्राम में बहुत से स्वतंत्रता सेनानी ने अपने प्राणों का बलिदान दिया कहकर इसको बहुवचन में भी प्रयोग कर रहे हैं। इसी प्रकार मुनि से मुनियों कह रहे हैं, दर्शन से दर्शनों कह रहे हैं। अब दाम से दामों नहीं कहते, कीमत से कीमतों में वृद्धि कर दी गई कहा जाएगा, लेकिन यह कितने दाम इसके बढ़ गए हैं कहकर हमेशा एक वचन में इसका इस्तेमाल होगा। दर्शन है ना, तो दर्शनों की अभिलाषा है हम कहते हैं, लेकिन दाम का दामों कहा नहीं जाता। अगला क्वेश्चन, सदैव एक वचन में रहने वाला शब्द है भीख, अतिथि, पति, सभी, ये सारे शब्द हैं जो आपके एक वचन की श्रेणी में आते हैं। तो दया, करुणा, माया, मोह, है ना, इसी प्रकार प्रेम, घृणा, नफरत, वीरता, बहादुरी कहता है, है ना, पानी, आग, वर्षा कहता है, अतिथि कहता है, भीख कहता है, सुख कहता है, ये सारे शब्द हमारे लिए एक वचन में इस्तेमाल किए जाते हैं। और ध्यान से समझिएगा कि जब कोई शब्द जो भाववाचक संज्ञा वाला है, और उसी प्रकार जो पदार्थवाचक संज्ञा वाला है, अगर बहुवचन में प्रयोग कर दिया जाता है तो वह जातिवाचक संज्ञा में आ जाती है। ये मैंने संज्ञा के पढ़ाने के समय में बताया था कि यहाँ सरसों का तेल शुद्ध रूप से बिकता है कहते हैं, तो व्यक्तिवाचक संज्ञा है क्योंकि सरसों तेल का नाम बता रहा है। इस दुकान में बहुत प्रकार के तेल मिलते हैं तो वैरायटीज ऑफ ऑयल बता रहा है, इसलिए वो जातिवाचक संज्ञा हो जाती है। इस चीज को ध्यान रखिएगा बेटा, ठीक है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन, कौन सा शब्द भिन्न वचन वाला है? मिठास, घृणा, भक्ति और पुलिस। अब देखने वाली बात है तो घृणा भाववाचक संज्ञा है, भक्ति भाववाचक संज्ञा है, मिठास भी प्राप्त। तो किसी चीज को खाते तो उसकी मिठास की प्राप्ति होती है, भक्ति की जाती, घृणा होती है। पुलिस जो है वो पहुंचती है, एक वचन है, पर पुलिस एक जाति विशेष है, इसलिए बहुवचन की श्रेणी में आएगा, ठीक है। ये सारी चीजें आपको बहुत अच्छे तरीके से मैंने जब लेक्चर वीडियो बनाए हैं अपने Competition Community के अंतर्गत, उसमें सभी जगह मैंने हर एक पक्ष को बहुत डिटेल में बताया। इवन आपके जो वचन परिवर्तन के जो उपसर्ग प्रत्यय हैं उसके आधार पर भी, यहाँ तक कि साउंडिंग इफेक्ट के आधार पर, तो सारी चीजों को अगर बहुत गहराई से जानना है बेटा तो आई बटन को क्लिक करिए, वहां पर आपको एक लिंक मिलेगा, उस लिंक में जाएंगे तो जिस तरह जेंडर आप वहां पढ़ेंगे वैसे ही नंबर यानी कि वचन भी आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। और बाकी तो हम बैठे ही हैं आपके डाउट को खत्म करने के लिए। अगला क्वेश्चन, ए प्रत्यय का प्रयोग किस वर्ण के अंत में किया जाता है? प्रश्न को समझने की कोशिश कीजिएगा बाबू, है ना। क्या वो ई से अंत होने वाले में होता है, क्या वो ऊ से अंत होने वाले में होता है, क्या आ से अंत होने वाले या अ से अंत होने वाले? तो ध्यान समझिएगा, एक वचन से बहुवचन प्रयोग करने के लिए हम ई से अंत होने वाले शब्द को किस में बदल देते हैं? हम ईया में बदल देते हैं ना। तो कली से कलियां, तिथि से तिथियां, लड़की से लड़कियां, है ना, सीढ़ी से सीढ़ियां, पीढ़ी से पीढ़ियां हो जाती है। जिस शब्द का अंत ऊ से होता है वहां हम उए लगा देते हैं। ऋतु से ऋतुएं, वस्तु से वस्तुएं कहते हैं, बहू से बहुएं कहते हैं, ठीक है। अब हम अ से अंत होने वाले में क्या करने लगते हैं, हम ए लगाते हैं। तो सड़क से सड़कें, बात से बातें, लड़का से लड़के कहने लगते हैं, ठीक है। जो आ से अंत हो रहा है उसमें हम केवल ए लगाते हैं। लड़का से लड़के, बक्सा से बक्से कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा हमारे लिए, ऑप्शन नंबर सी। जैसे कि अगर देखा जाए तो बक्सा कह रहा है तो क्या बनेगा वो हमारे लिए, बक्से। रसगुल्ला है तो रसगुल्ले, कपड़ा है तो कपड़े, पहिया है तो पहिए, चक्का है तो चक्के, है ना, बेटा है तो बेटे कहा जाएगा, ठीक है। आगे बात समझ में। अगला क्वेश्चन आता है, इनमें से कौन सा शब्द बहुवचन के रूप में प्रयोग होता है? सामग्री, होश, अक्षत, बी और सी दोनों। सामग्री चाहे बहुत सारी क्यों ना हो, परंतु सामान खरीदा जाता है, सामग्री खरीदी जाती है तो सामग्री एक वचन है, परंतु मेरे होश ले लो दीवाना बना दो, तो होश उड़ गए कहता है, ठीक है। अक्षत जो चावल, साबुत चावल जो होता है, जो पूजा में इस्तेमाल किए जाते हैं, तो वो हमारे लिए बहुवचन है, ठीक है। इसलिए आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी और सी दोनों, ठीक है। अगला क्वेश्चन, वचन परिवर्तन हेतु प्रयुक्त उपसर्ग शब्द नहीं है। अब मैंने तो आपको प्रत्यय बता दिया, ध्यान से समझिएगा बेटा कि प्रत्यय में हम क्या करते हैं, हम वृंद का इस्तेमाल करते हैं, पक्षी वृंद कहते हैं, खग वृंद कहते हैं, पक्षी समूह कहते हैं, खग समूह कहते हैं। अध्यापक अगर हम कहते हैं तो युवा संघ, छात्र संघ कहते हैं, अध्यापक गण कहते हैं, छात्र गण कहते हैं, पाठक वर्ग कहा जाता है, श्रोता वर्ग कहा जाता है। हम मंडल लगाते हैं, मंत्रिमंडल कहते हैं, ठीक है ना। तो देखने वाली बात है कि हम इनका प्रयोग किसके तौर पर करते हैं बेटा, प्रत्यय के तौर पर, ठीक है। वचन परिवर्तन में हम प्रत्यय के तौर पर वृंद, समूह, संघ, गण, वर्ग, मंडल, इसका इस्तेमाल करते हैं। वैसे ही कुछ उपसर्ग हैं जिसका इस्तेमाल होता है, ढेर, खूब, बहुत सारा। इनमें से कौन सा उपसर्ग है जो हमारे लिए वचन परिवर्तन में प्रयोग नहीं होता? देखने वाली बात है, हम ढेर का प्रयोग करते हैं, ढेर सारा, खूब सारा, बहुत सारा, इनका प्रयोग हम उपसर्ग के तौर पर करते हैं, पर सारा का प्रयोग हम बहुवचन के तौर पर प्रत्यय लगाकर करते हैं। इन्हीं के साथ में ये किस रूप में जुड़ता है, ये जो है इन्हीं शब्द के साथ में प्रत्यय के तौर पर जुड़ता है। खूब सारे खिलौने लाना, मैं बहुत सारा खाऊंगा, ढेर सारी किताबें, तो ये उपसर्ग है परंतु सारा है जो इन्हीं शब्दों में प्रत्यय के तौर पर जुड़ता है। अगले क्वेश्चन की ओर, वचन परिवर्तन वाला शब्द नहीं है। वृंदावन, पक्षी वृंद, खग वृंद या पक्षी समूह। अभी मैंने बताया तो खग एक पक्षी है, है ना। खग किसको कहा जाता है? पक्षी को। उनके समूह में हम वृंद जोड़ देते हैं तो पक्षी समूह, पक्षी वृंद, खग वृंद कहते हैं। वृंदावन तो एक स्थान का नाम है, ठीक है। तो वृंदावन कहकर परिवर्तन वाला, वचन परिवर्तन वाला शब्द नहीं है। अगला क्वेश्चन, जिस शब्द के अंत ई से होता है उसके शब्द के वचन परिवर्तन के लिए कौन सा प्रत्यय लगाते हैं? जिस शब्द का अंत ई से होता है उसमें कौन सा प्रत्यय लगाते हैं? हम ए का प्रयोग कहाँ करते हैं? देखिए हम ए का प्रयोग कहाँ करते हैं? जो आ साउंडिंग इफेक्ट होता है। अगर हम कहते हैं जैसे कि लता है तो हम लताएं कहते हैं, माता है तो माताएं कहते हैं। जिस शब्द का अंत हमारे लिए किससे होता है? ई से होता है। लड़की है तो लड़कियां, ठीक है, तिथि है तो तिथियां, सीढ़ी है तो सीढ़ियां, ठीक है। तो ई से अंत होने वाले शब्द में वचन परिवर्तन के लिए हम या प्रत्यय का इस्तेमाल करते हैं। अब हम कभी-कभी देखते हैं कि हम जो शब्द कर रहे हैं आ शब्द है ना, जैसे कि लता है तो हम लता से लताएं कहते हैं, ये विभक्ति रहित है, लेकिन देखा जाए तो विभक्ति के ये विभक्ति सहित है और ये विभक्ति। अब लता से लताएं हैं उसी को लताओं कहते हैं, गुफा से गुफाएं हैं तो गुफाओं कहते हैं। तो हम जिस शब्द का अंत आ से करते हैं आवश्यकता के अनुसार ओ का प्रयोग करते हैं। अब अगर हम ए की बात करें तो अ से अंत होता है, जैसे कि अगर हम कहते हैं जैसे कि हम अ से अंत करते हैं, जैसे कि हम कहते हैं एग्जाम्पल के तौर पर, जैसे कहते हैं आ, लड़का है तो हम लड़के, बक्सा है तो बक्से का प्रयोग जो है वो करते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर लड़का है तो लड़के, बक्सा है तो बक्से कहते हैं। इसी प्रकार लता है तो लताएं, गुफा से गुफाएं कही जाती, ठीक है। हाँ, इसमें एक और होता है ना, इसमें हम इसका भी अनुस्वर का भी प्रयोग करते हैं। जैसे सड़क है तो सड़कें कहते हैं, तो अ से अंत होता है तो हम ए का प्रयोग करते हैं, और आ से अंत होता है तो ए का, जैसे लड़का लड़के, बक्सा बक्से, और सड़क है तो सड़कें, ठीक है। लेकिन जो आ से अंत होता है स्पेशली उसमें हम ए लगाते हैं, लता है तो लताएं, गुफा है तो गुफाएं, ठीक है। जो आपके अंत कह रहा है कि ए से अंत होने वाले प्रयोग प्रत्यय का प्रयोग कहाँ से होता है, ए प्रत्यय का प्रयोग होता है आ के वर्णमाले में, उ के वर्ण अंत वाले में, ई वर्ण अंत वाले में, अ वर्ण अंत में। तो ए का प्रयोग जो है वो आ वर्ण में होता है। जैसे कि हम कहते हैं गुफा, है ना, तो क्या बन जाता है, गुफाएं, ठीक है। माता कहता है तो क्या बन जाता है, माताएं। लता से हो जाता है लताएं, ठीक है। द्रव्यवाचक यानी कि आपका मटेरियल नाउन, यानी कि बोले तो पदार्थवाचक संज्ञा। पदार्थवाचक संज्ञा का यदि भिन्न प्रकार से प्रयोग होने लगता है तो वो कौन से वचन का हो जाता है, क्या वो एक वचन का हो जाता है, क्या वो बहुवचन का, या द्विवचन का, या सभी। मैंने अभी एग्जाम्पल दिया था तेल को लेकर, तेल जो है पदार्थवाचक संज्ञा है। अब अगर कहता है कि सरसों का तेल, चमेली का तेल, नारियल का तेल, ओलिविया का तेल अगर कहता है तो वो एक पर्टिकुलर नाम बता रहा है, इसलिए वो एक वचन है। लेकिन कहता है कि बाल में हमें तेल लगाना चाहिए, पर स्पेसिफिक नहीं कर रहा कि कौन सा तेल लगाना चाहिए। ऐसी सिचुएशन में अगर द्रव्यवाचक यानी कि पदार्थवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा यदि हमारे लिए अलग प्रकार से प्रयोग होने लगती हैं तो वो जातिवाचक में चली जाती हैं। तो द्रव्यवाचक का अलग से प्रयोग होने लगता है तो वह एक वचन से बहुवचन में बदल जाता है। और इस तरह आज के लेक्चर वीडियो में आपने जाना वो कारक तत्व जो किसी संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया को विकार उत्पन्न करते हैं। तो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया में विकार उत्पन्न करने वाले तत्वों को हम एक विकारी शब्द कहने लगते हैं और उन्हीं को विकार उत्पन्न करने वाले कारकों में आते हैं लिंग और वचन। आज के लेक्चर वीडियो में मैंने आपको लिंग और वचन से संबंधित प्रश्नों के माध्यम से समझाने का प्रयास किया है। यदि आप उसके बारे में और बहुत अच्छे तरीके से जानना चाहते हैं तो आप जब इस वीडियो को देख रहे हैं तो एक आई बटन होगा जिसको आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपको एक लिंक मिलेगा, उस लिंक में जाकर आप इस लिंग और वचन से संबंधित आपका जो टॉपिक है उसको बहुत डेप्थ में जाकर बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। छोटी सी एक मेरी कोशिश है कि कहीं से आपको भटकाव महसूस ना हो, एमसीक्यू के माध्यम से टॉपिक को कवर कराते हुए चलेंगे। तो आज तक के लेक्चर वीडियो में आपने क्या जाना कि संज्ञा यदि नाम है बदले में है सर्वनाम, संख्या बताई वचन ने, विशेषता बताया विशेषण ने, क्या करते हैं वो क्रिया, उसको करने वाले कौन, पुल्लिंग या स्त्रीलिंग। इन पक्षों के बाद में आने वाले टॉपिक के साथ में मैं फिर से आप सभी के सामने उपस्थित होंगी। ठीक है, उम्मीद करती हूँ कि जो भी चीज़ें एमसीक्यू के माध्यम से आपको करवा रही हूँ उसमें आप टॉपिक को कवर करते हुए चल रहे होंगे। ये न केवल CGPSC Pre Vyapam की या हर कंपटीशन एग्जाम में आने वाले वो पक्ष हैं जहां हिंदी भाषा के इस छोटे-छोटे टॉपिक से हमेशा से प्रश्न बेटा आपको पूछे जाते हैं। ठीक है, तो समय को गवाइए नहीं, जो आपको मिल रहा है उसको आत्मसात कीजिए और उसके साथ में आप पढ़ते जाइए। अगर कुछ भी प्रकार का डाउट होता है तो डाउट कम्युनिटी हमारी है, वहां आकर आप एक क्वेश्चन आप जो छोड़ दीजिए, हम उसका आंसर आपको करेंगे। तो आज के लेक्चर वीडियो में इतना ही। मेरे साथ जुड़े हैं, पढ़ रहे हैं और हमेशा मेरे लेक्चर वीडियो में आप पढ़ने की कोशिश करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं, तो आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद, शुक्रिया। और ऐसे ही पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। मेरे सभी बच्चों को मेरे साथ जुड़े रहने के लिए, पढ़ते रहने के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं, ढेर सारा प्यार। हमेशा की तरह मेरे सभी बच्चों को thank you so much, love you and God bless you to all my बच्चा।